नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की हमारी इस Hindi की क्लास में। तो आज की हमारी ये class special HPSC PGT Hindi exam को लेकर रहेगी, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट इस एग्ज़ाम के लिए जुड़े हुए हैं। तो आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे Hindi साहित्य को, क्योंकि जो आपका सिलेबस है उसमें Hindi साहित्य दे रखा है, जिसमें चार ही शब्द मुख्य रूप से दिए हुए हैं। आदिकाल, ठीक है, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। मतलब कि यहाँ से प्रश्न आ सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात है, एनसीईआरटी को काफ़ी हमने पढ़ लिया है। अगर हम सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में एनसीईआरटी है, Hindi व्याकरण है और Hindi साहित्य है, लेकिन कुछ कहा नहीं जा सकता कि ज़्यादा प्रश्न कहाँ से आएंगे, क्योंकि इनका कुछ भरोसा नहीं है। कभी तो ऐसा होता है कि किसी पार्ट को बिल्कुल ही छोड़ देते हैं, कभी मतलब एक आधा प्रश्न आ जाता है। हमें नहीं पता इनका ज़्यादा ज़्यादा क्या पूरे के पूरे क्वेश्चन एनसीईआरटी से डाल दें या Hindi साहित्य से डाल दें। तो मेरे तो, मेरा तो शुरू से एक ही सुझाव है कि आपने पूरा सिलेबस ही देखना है। इसके अलावा छुटमुट छुटपुट चीज़ें और भी काफ़ी सारी दे रखी हैं, जिनको भी आपको ज़रूर देख के जाना पड़ेगा। तो आज हम आदिकाल से जुड़े मतलब जितने भी प्रश्न बनते हैं उनको देखने की कोशिश करेंगे, लेकिन आज की क्लास में थोड़े प्रश्न हैं, शुरुआत है, तो हो सकता है आपके लिए ये हेल्पफुल रहे। तो शुरू करते हैं फिर आज की हमारी ये क्लास। तो क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछा जा सकता है आदिकाल से जुड़ा हुआ, चाहे तो आदिकालीन परिस्थितियों का वर्णन कीजिए या फिर आदिकाल के ऐतिहासिक और सामाजिक परिवेश पर प्रकाश डालिए 300 शब्दों में, या फिर Hindi साहित्य के आदिकाल की परिस्थितियों का सविस्तार वर्णन कीजिए 300 शब्दों में। मतलब किसी भी तरीके से आदिकाल की परिस्थितियों से प्रश्न आ सकता है। तो देखते हैं मतलब किस तरीके से आंसर आपको देना है। वैसे तो सबने अपनी एमए में ये चीज़ें पढ़ रखी हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी कई बार किसी को एमए किए हुए बहुत देर हो रखी है, ठीक है, तो या फिर बुक्स वगैरह नहीं होती तो दिक्कत हो जाती है। तो Hindi साहित्य के इतिहास की जो काल सीमा को लेकर पर्याप्त मतभेद देखा जा सकता है। Hindi साहित्य के इतिहास की काल सीमा को लेकर पर्याप्त मतभेद देखा जा सकता है। कुछ विद्वान Hindi साहित्य का आरंभ संवत 700 से मानते हैं और कुछ 1050 से मानते हैं, जैसा कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने माना है। परंतु जब हम आदिकालीन परिस्थितियों की चर्चा करते हैं तो प्राय सभी विद्वान 7वीं से 14वीं शताब्दी तक की परिस्थितियों की विवेचना करते हैं। मतलब मोटे तौर पे सातवीं सात सौ से लेके 1400 तक जो आदिकाल का समय माना जाता है।
युगीन परिस्थितियाँ तत्कालीन साहित्य को अवश्य प्रभावित करती हैं, क्योंकि साहित्य ही समाज का क्या होता है, दर्पण होता है। साहित्य समाज को और समाज साहित्य को अवश्य प्रभावित करता है। तो ये लाइनें बहुत ही इंपॉर्टेंट है लिखने के लिए, ठीक है। यदि समाज की विशेष परिस्थितियों में परिवर्तन होता है तो उसके साहित्य में भी अवश्य ही परिवर्तन होता है। अतः हम कह सकते हैं कि परिस्थितियाँ किसी भी भाषा के साहित्य के लिए आधार कही जा सकती हैं। अतः आदिकालीन साहित्य को भली प्रकार समझने के लिए तत्कालीन परिस्थितियों को निम्न वर्गों में विभक्त किया जा सकता है। तो सबसे पहले है राजनीतिक परिस्थितियाँ, ठीक है, फिर सामाजिक परिस्थितियाँ, सांस्कृतिक परिस्थितियाँ, धार्मिक परिस्थितियाँ, उसके बाद साहित्यिक परिस्थितियाँ, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा आपने लिखना है, मतलब कि आपको पता है कि आपको पंद्रह प्रश्न दिए जाएंगे और दस नंबर का एक प्रश्न होगा, लेकिन समय की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ तीन घंटे हैं, जो कि हमें अस्सी नंबर का पेपर करने के लिए मिलते हैं। यहाँ पर आपको डेढ़ सौ नंबर का पेपर करना है सिर्फ तीन घंटे में, तो इसका पूरा ख्याल रखना है आपने, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रश्न को कर सकें। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमने ज़्यादा पढ़ रखा होता है, तो एक ही क्वेश्चन को करते जाते हैं और पता ही नहीं चलता कि कब समय ख़त्म हो जाता है, एक घंटे तक ले जाते हैं। तो ऐसी गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, बिल्कुल समय देखते हुए अपने पेपर को करना है, ठीक है। तो राजनीतिक परिस्थितियों की बात करते हैं हम, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने आदिकाल का समय संवत एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक निर्धारित किया है। कुछ अन्य विद्वान सन सात सौ से लेके चौदह सौ ईस्वी तक आदिकाल का काल निर्धारण करते हैं। यह अवधि सात सौ वर्षों की बैठती है। आदिकाल की काल सीमा कुछ भी निर्धारित की जाए, लेकिन यह एक सत्य है, कटु सत्य है कि राजनीतिक दृष्टि से यह युग कैसा था, अव्यवस्था का, अराजकता का, गृह कलह का तथा पराजय का युग था। एक और विदेशी आक्रमणकारी मतलब आ रहे थे, उनका प्रवाह जारी था। दूसरी ओर भारतीय सामंत परस्पर वैमनस्य के शिकार हुए थे। तो आपको पता है कि उसी समय जो मोहम्मद गजनबी आया, ठीक है, उसके बाद भारत पर लगातार आक्रमण ही होते चले गए, ठीक है। तो <clears throat> जो महमूद गजनबी आया उसने भारत पर लगातार आक्रमण किए। तो ये सारी जो सारी स्थिति थी कौन सी थी, ये आदिकाल की थी, क्योंकि उसने सुन रखा था कि जो भारत है वो सोने की चिड़िया है। तो इस तरीके से ये सारा कुछ राजनीतिक परिस्थितियों में आ जाता है, ठीक है। उधर छः सौ सैंतालीस ईस्वी में सम्राट हर्षवर्धन की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद जो भारतीय उत्तरी भारत की जो केंद्रीय शक्ति थी वो सारी नष्ट हो जाती है। तो राजनीतिक परिस्थितियों में ये बातें आप लिख सकते हैं, ज़्यादा लंबा नहीं खींचना है, मतलब मोटी चीज़ें आपको लिखनी है।
उसके बाद है सामाजिक परिस्थितियाँ। आदिकालीन सामाजिक वातावरण भी पूर्णतः अव्यवस्थित था। तो समाज कैसा था, समाज के बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, जो मतलब फटाफट से आप लिख पाएँ। कारण यह है कि उस समय की जो राजनीतिक परिस्थितियाँ सामाजिक परिस्थितियों को भी प्रभावित कर रही थी। तत्कालीन समाज विभिन्न वर्गों और जातियों में पूरी तरह से विभक्त था और जो लोग थे वो अंधविश्वास में भी पड़े हुए थे। मुसलमानों के आगमन से पूर्व शूद्रों की जो शूद्रों को अस्पर्श समझा जाता था मुसलमानों के आगमन से पहले, लेकिन ब्राह्मणों को समाज में उच्च स्थान प्राप्त था। सच्चाई तो यह है कि समाज की संगठन शक्ति पूर्णतः नष्ट हो चुकी थी। आदिकालीन जो समाज था उसमें नारी की भी कोई अच्छी स्थिति नहीं थी, बहुत ही शोचनीय स्थिति थी। उसे मात्र भोग्य माना जाता था, भोग की वस्तु माना जाता था। तत्कालीन राजनैतिक राजपूत वंश कुलीनता और बलिदान की भावना को अत्यधिक महत्व देते थे, ठीक है। जो राज राजपूत वंश थे वो बलिदान को बहुत महत्व देते थे और यही कारण था कि जो राजपूत नारियां थी अपने पतियों के बलिदान को शौर्य का प्रतीक मानती थी, ठीक है। तो ये हो गई सामाजिक परिस्थितियाँ। मुझे आ, लगता है कि अब जिस बच्चे ने ये पढ़ लिया तो अच्छे से ये प्रश्न आए तो लिख पाएगा। क्लास अच्छी लगे तो एक बार लाइक ज़रूर कर देना। आगे है हमारी सांस्कृतिक परिस्थितियाँ। तो संस्कृत सांस्कृतिक परिस्थितियाँ कैसी थी? सांस्कृतिक दृष्टि से इस युग का विशेष महत्व माना जाता है। यह एक निर्विवाद सत्य है कि सम्राट हर्षवर्धन के राज्यकाल में भारतीय संस्कृति का चरमोत्कर्ष हुआ। इस समय भारत पूर्णतः स्वाधीन था और देशवासियों में राष्ट्रीय भक्ति की भावना भी सुदृढ़ थी। यही कारण है कि इस काल में मूर्ति कला, संगीत कला, चित्रकला और स्थापत्य कला का खूब विकास हुआ। इस काल में मंदिरों का अत्यधिक निर्माण हुआ। भुवनेश्वर, सोमनाथ, जगन्नाथपुरी, ये मंदिरों के नाम थोड़ा याद रख लेना। भुवनेश्वर, सोमनाथ, जगन्नाथपुरी, कांची, तंजौर आदि भव्य मंदिरों का मंदिरों का निर्माण हुआ, ठीक है, निर्माण किया गया। तो ये हो गई हमारी सांस्कृतिक परिस्थितियाँ। उसके बाद धार्मिक परिस्थितियाँ कैसी थी? गुप्त राज्यों के समय में ब्राह्मण धर्म अत्यधिक महत्वपूर्ण हो गया था। भले ही राजा हर्षवर्धन का झुकाव बौद्ध धर्म की ओर था, लेकिन ब्राह्मण धर्म की भी की अभी भी प्रमुखता बनी हुई थी। जो राजा हर्षवर्धन थे वो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। इधर तत्कालीन जनता में जैन संप्रदाय के प्रति भी सम्मान की भावना बढ़ रही थी। तत्कालीन बौद्ध धर्म, जैन धर्म और हिंदू धर्म आदि के अनुयायी अंधविश्वासों के शिकार बनने लग गए थे। लगभग सभी वर्गों पर यह प्रभाव देखा जा सकता था अंधविश्वास का। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि आदिकाल की धार्मिक परिस्थितियां अत्यधिक विषम और प्रतिकूल थी। उसके बाद आती है साहित्य साहित्यिक परिस्थितियाँ। भले ही आदिकाल में युद्ध और गृह कलह का वातावरण निरंतर बना रहा, लेकिन फिर भी इस युग में साहित्य का निर्माण भी निरंतर होता रहा है।
नौवीं से ग्यारहवीं शताब्दी तक कन्नौज और कश्मीर साहित्यिक रचना के केंद्र बने रहे। तो कहाँ कहाँ साहित्यिक रचनाएं मतलब ज़्यादा थी? कन्नौज और कश्मीर। आनंदवर्धन, अभिनव गुप्त, कुंतक, क्षेमेंद्र, मम्मट, राजशेखर, विश्वनाथ विश्वनाथ आदि काव्यशास्त्री इसी युग में उत्पन्न हुए। तो ये नाम ध्यान में रखने हैं और लिखने हैं, थोड़ा प्रभाव बनता है। संक्षेप में हम कह सकते हैं कि आदिकालीन राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक परिस्थितियाँ काफ़ी विकट थी। संपूर्ण उत्तर भारत में छोटे छोटे राजे रजवाड़े निरंतर आपस में युद्ध करते रहे। राष्ट्रीय एकता की चिंता किसी को नहीं थी। आदिकाल में प्रचुर मात्रा में साहित्य का निर्माण हुआ, लेकिन आज केवल वही रचनाएं बच पाई हैं जो जनसंधार जनसाधारण में लोकप्रिय थी। जो साहित्य जनसाधारण में मतलब लोकप्रिय था वो बच पाया है। विशेष करके पृथ्वीराज रासो, संदेश रासक, विद्यापति की विद्यापतिकृत पदावली, आलाखंड आदि काफ़ी लोकप्रिय रचनाएं रही होंगी। ठीक है, तो ये हो गया आदिकाली आदिकालीन परिस्थितियाँ। आपको क्लास अच्छी लगे तो फीडबैक ज़रूर देना। मतलब फिर तो अभी तक हमारे पास पाँच दिन हैं और फिफ्टी परसेंट उम्मीद कर सकते हैं कि हो सकता है हरियाणा सरकार के कुछ मतलब मन में आ जाए और इस पेपर को थोड़ा आगे कर दे, ताकि जो बच्चे ई एम आर एस का पेपर देना चाहते हैं वो भी दे पाएँ, तो तैयारी हो जाएगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। क्लास देखने के लिए धन्यवाद।